अगर आप भी वाहन चालक हैं और वाहन चलाते समय इन नियमों का पालन नहीं करते हैं तो अब आपको सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि परिवहन विभाग नियमों को लेकर काफ़ी सतर्क हो चुका है। पहले भी यातायात पुलिस द्वारा जगह-जगह वाहन चेकिंग अभियान चलाए जाते रहे हैं और ऐसे वाहन चालक जो नियमों को ताक पर रखकर चलते हैं उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाती रही है। ट्रैफिक नियमों को लेकर बिहार सरकार का परिवहन विभाग अब और भी ज्यादा सक्रिय हो गया है। ज्यादा से ज्यादा अधिकारियों की पोस्टिंग हर जिले में हो रही है ताकि परिवहन विभाग और अधिक मजबूत बन सके। आज कटिहार परिवहन विभाग में भी पहले से तैनात छह ई एस आई, तीन एम वी आई, एक ए डी टी ओ और डी टी ओ की टीम द्वारा सिरसा के नजदीक वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। इस वाहन चेकिंग अभियान के दौरान ऐसे वाहन चालकों पर चालान किया गया जो ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं कर रहे थे। वाहन चालकों से अपील करते हुए ए डी टी ओ संजीव सिंह और डी टी ओ बाल मुकुंद प्रसाद ने कहा कि वाहन चलाते समय हमेशा नियमों का पालन करें, अन्यथा आपका चालान कट सकता है।
बिहार परिवहन विभाग अब पहले से और मजबूत हो गया है, क्योंकि अब हर जिले में E S I, M V I, A D T O सहित डी टी ओ के नेतृत्व में कई सारे अधिकारियों की पोस्टिंग हुई है। हम आपको बता दें कि उसी कड़ी में जब ई एस आई, नए ई एस आई छः और एम वी आई को जब मशीन दिया गया है बिहार सरकार की ओर से फाइन काटने के लिए, उन्हें पावर दी गई है, तो ऐसे में आज आप देख सकते हैं कि बी एम पी के नज़दीक लोग जो है, जो पदाधिकारी हैं, वो लोग सभी बिना हेलमेट, बिना बिना वैध कागजात के चलने वाले सभी वाहनों पर फाइन काटते नजर आ रहा है। आपको हम तस्वीरें इस वक्त हम दिखा रहे हैं कि तमाम जो नए ई एस आई हैं, एम वी आई हैं, ए डी टी ओ हैं, डी टी ओ सर के नेतृत्व में यहाँ पे तमाम ऐसे जो बिना हेलमेट के चल रहे हैं उनको लगातार फाइन की जा रही है। देखिए ये तस्वीरें, ये परिवहन विभाग जो है अब पहले सिर्फ एक डी टी ओ, एम वी आई थे, अब कई डी टी ओ हैं, ई एस आई हैं, बी एम एस है। ऐसे ऐसे में अब हर क्षेत्र में हर अलग अलग चौक चौराहों पर इस तरह के जो फाइन हैं, इस तरह के जो वाहन चेकिंग है, वो लगातार चलता हुआ आपको दिखेगा। जा रहा क्या मैसेज देंगे सर?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि पहले हम लोगों को जिला परिवहन कार्यालय में मात्र डी टी ओ, एम वी आई और ई एस आई थे, तीन आदमी ही थे। अब हम लोग की संख्या हो गई है ग्यारह, तीन से बढ़कर के हम लोग ग्यारह हो गए हैं। अब स्वाभाविक है कि हम लोग विभिन्न क्षेत्रों में गाड़ियों का जो है बिना हेलमेट के, बिना पॉल्यूशन के, बिना इंश्योरेंस के जो चल रहे हैं, उन पर हम लोग अब नकेल कसेंगे। अब हम लोगों के लिए पर्याप्त मतलब जो है पदाधिकारी हो गए हैं। अब इसमें किसी तरह की कोई मतलब जो है बहाना जो मारते हैं कि हम ये नहीं करेंगे, हम ये नहीं कर पाए, वो नहीं कर पाए, छूट गया हेलमेट, हम लोग गलती हो गई, अब भर छोड़ दीजिए, ये सब अब नहीं चलेगा बहाना।
क्या मैसेज देंगे सर लोगों को?
मैसेज मेरा सबसे ये है कि वो अपनी सुरक्षा के लिए ही वो हेलमेट पहने, अपनी सुरक्षा के लिए ही फोर व्हीलर पर चलते हैं तो वो ये सीट बेल्ट लगाएं अपनी सुरक्षा के लिए ही, मतलब जो है, या उनका कभी भी एक्सीडेंट होता है तो उसमें इंश्योरेंस अगर रहेगा तो इंश्योरेंस के दरमियान में उनको राशि भी कुछ मिल जाएगी, या थर्ड पार्टी को भी मतलब जो है अगर कोई कैजुअलिटी होती है तो उनको राशि दिलाने में जो ट्रिब्यूनल का गठन हुआ है उसमें आसानी होगी और उनका व्यक्तिगत खर्चा नहीं होगा। इसलिए हम, मेरा मानना है, विभाग का मानना स्पष्ट रूप से कि वो सभी नियमों को पालन करें।
वाहन सभी पेपर दुरुस्त रखे।
हाँ, कागज़ पत्तर दुरुस्त रखें और वो वो कागज़ पत्तर मतलब जो है घर में न रखें, कम से कम अपने मोबाइल में रखें, ताकि मांगने पर मतलब जो है हम लोग को तुरंत उपलब्ध करा दें। कभी कभी कहते हैं कि मेरा घर में छूट गया तो हम लोग को दिक्कत हो जाती है, क्योंकि मशीन में जब तक ले हम डी एल नहीं देंगे, जब बढ़ाएंगे तो आगे बढ़ेगा ही नहीं। तो वैसी स्थिति में मतलब जो हम लोग को ये हो जाता है। इसलिए सभी लोगों से मेरा अनुरोध है कि हम लोग पर्याप्त संख्या में हो गए हैं, अब हम लोग स्वीकार्य नहीं करेंगे।
कई अधिकारी आज सड़कों पर दिख रहे हैं, बहुत सारे अधिकारी आप।
परिवहन विभाग द्वारा हम लोगों के जिला में प्रतिनियुक्त नए एम वी आई और ई एस आई को मशीन दे दिया गया है। पहले हम लोग संख्या बल में कम थे, अब पर्याप्त संख्या में हो गए हैं। अब जिला में इस तरह का रोज अभियान चलेगा और एक भी आदमी बिना हेलमेट का, बिना चार पहिए वाहन में बिना सीट बेल्ट का नहीं चल पाएगा कोई भी। जो उस तरह करेगा हम लोग उसको सख्ती से चेकिंग करके इंश्योरेंस, पॉल्यूशन और सारे गाड़ियों का पेपर चेक करके इस तरह का अभियान चलाते चलाया जाएगा। इसमें हमारे डी टी ओ सर का बहुत सहयोग है, उन्हीं के मार्गदर्शन में ये सब हो रहा है, उन्हीं के आदेश पर ये सब हो रहा है।
इतने ऑफिसर्स की जो नियुक्ति हुई है सर, क्या लगता है इससे जो बिना हेलमेट चलने वाले पर अंकुश लगाया जाएगा?
अंकुश लगेगा, थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन इस पर पूर्णतः अंकुश लग जाएगा।
Thank you.
मत करे लापरवाही, नहीं तो हो सकती है बड़ी तबाही। सुरक्षा के मानकों से मत कीजिए समझौता, अन्यथा हो सकता है बड़ा खतरा। हर स्कूल, हर कोचिंग, हर कंप्यूटर सेंटर और हर रेस्टोरेंट के साथ अपने सभी व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में लगाए फायर एक्सटिंग्विशर यानी अग्निशामक यंत्र। उच्च स्तरीय प्रीमियम क्वालिटी की फायर एक्सटिंग्विशर के लिए संपर्क करें Sati security near Rishi Bhavan. Powder, gas और केमिकल हर फॉर्म में उपलब्ध। स्टैंडर्ड क्वालिटी भी और प्रीमियम क्वालिटी भी। Sati security near Rishi Bhavan, Bada Bazar, Katihar. Phone number zero चौसठ बावन चौबीस पच्चीस तिहत्तर। Mobile number nine two nine seven nine seven nine seven zero nine.